नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका fit world health care में। और आज हम जानेंगे कब्ज की समस्या में इस्तेमाल होने वाली एक बहुत ही लाभकारी औषधि सनाय के बारे में।
सनाय का परिचय, औषधीय गुण, उपयोग एवं सावधानियां। इसको अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। सनाय के पौधे का उद्गम स्थान अफ्रीका और अरब को माना जाता है, लेकिन दक्षिण भारत में विशेष रूप से इसकी खेती की जाती है। यह एक रेचक औषधि है। इसका प्रभाव विशेष रूप से छोटी आंत पर पड़ता है। गर्म तासीर वाली ये सनाय स्वाद में कड़वी, चरपरी, कसैली और मीठी होती है तथा आयुर्वेद में इसको शरीर का शोधन करने वाली औषधि बताया गया है और चिकित्सा में इसकी पत्तियां एवं फली का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन चिकित्सक इसकी पत्तियों का ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। सनाय के फायदों एवं उपयोगों की बात की जाए तो कब्ज और पेट में कीड़े हो जाने की समस्या में सनाय की पत्तियों के चूर्ण का सेवन किया जाता है। आधा ग्राम की मात्रा में दो ग्राम मुलेठी के चूर्ण के साथ दिन में दो बार नियमित रूप से इसका सेवन करने से यह लीवर को स्टिमुलेट करता है और आंतों के मूवमेंट को बढ़ाता है, जिससे पेट साफ हो जाता है और दूषित कफ और पित्त निकल जाता है, जिसकी वजह से जलन, सिर दर्द तथा त्वचा रोगों में भी आराम मिलता है। त्वचा रोगों में भारी रूप से भी सनाय की पत्तियों का सिरके के साथ लेप बनाकर प्रभावित स्थान पर लगाया जाता है, जो कि समस्या को सही करने में काफी मददगार होता है। अगर फीडिंग पीरियड के दौरान मदर सनाय की पत्तियों के चूर्ण का सेवन कर लेती है तो इसका असर मदर के दूध में भी आ जाता है, जिसकी वजह से शिशु का भी पेट साफ हो जाता है। लेकिन इसका सेवन मदर को तभी करना चाहिए जब शिशु को कब्ज की समस्या हो, अन्यथा नहीं करना चाहिए। सनाय के सेवन के दौरान कुछ चीजों का ध्यान रखें। अगर आपको पेट दर्द, इरिटेबल कोलन या कोलाइटिस की समस्या है तो सनाय का सेवन ना करें और बहुत अधिक मात्रा में भी सनाय का सेवन बिल्कुल भी ना करें। वैसे तो मुलेठी के साथ सनाय का सेवन करने से किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी, लेकिन अगर फिर भी सनाय के सेवन के बाद आपकी आंतों में मरोड़ की समस्या हो रही है तो इसके निवारण के लिए आप सौंफ का सेवन कर सकते हैं। आप मुलेठी की जगह सौंठ, सौंफ, गुलकंद, सेंधा नमक या मिश्री मिलाकर भी सनाय की पत्तियों के चूर्ण का सेवन कर सकते हैं। ऑनलाइन एवं ऑफलाइन सनाय की पत्तियां और पत्तियों का चूर्ण बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप वहां से खरीद कर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप निश्चिंत होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और ऐसी ही सेहत और आयुर्वेद से जुड़ी वीडियोस देखने के लिए Fitworld हेल्थ केयर को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, एक बार हमारे shorts channel Fitworld shorts को भी जरूर चेक करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ आपको सेहत और आयुर्वेद से संबंधित शॉर्ट्स वीडियोस मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।